Hello everyone, welcome to Shiksha culture. आज के इस वीडियो में हम भारत रत्न श्री Atal Bihari Vajpayee जी की बायोग्राफी को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अटल जी का जन्म पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ चौबीस को मध्य प्रदेश के ग्वालियर ज़िले में एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम कृष्ण बिहारी, जो कि एक टीचर के साथ साथ एक कवि भी थे, और इनकी माता का नाम कृष्णा देवी था। वर्तमान में प्रारंभिक शिक्षा के दौरान इन्होंने सरस्वती स्कूल से अपनी स्कूलिंग पूरी करने के बाद लक्ष्मीबाई कॉलेज से ग्रेजुएशन पूरा किया। इसके बाद कानपुर के D A V V college से इकोनॉमिक्स में पोस्ट ग्रेजुएशन किया। इसके बाद लखनऊ के लॉ कॉलेज में आगे की पढ़ाई के लिए आवेदन दिया, लेकिन फिर इनका पढ़ाई में मन नहीं लगा और वे आर एस एस यानी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ द्वारा पब्लिश मैगजीन में एडिटर का काम करने लगे। अटल जी को एक बहुत ही अच्छे पत्रकार, राजनेता और कवि के रूप में जाना जाता है। Atal Bihari Vajpayee जी अपने पूरे जीवन में अविवाहित रहे। Atal Bihari Vajpayee जी के दोस्त बी एन कौल की बेटी नमिता को दत्तक पुत्री के रूप में स्वीकार किया, यानी कि अटल बिहारी जी की दत्तक पुत्री का नाम नमिता दास है। Atal Bihari Vajpayee जी का अगर राजनीतिक सफ़र की हम बात करें तो सन उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन से Atal Bihari Vajpayee जी का राजनीतिक जीवन शुरू हुआ। उसी समय इनकी मुलाकात श्यामा प्रसाद मुखर्जी से हुई। इन्हीं के आग्रह पर भारतीय जनसंघ पार्टी को अटल जी ने ज्वाइन किया और भारतीय जनसंघ पार्टी का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। उन्नीस सौ उन्यासी में मोरारजी देसाई ने प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया। तब जनता पार्टी भी बिखरने लगी। अटल जी ने उन्नीस सौ अस्सी में लालकृष्ण आडवाणी व भैरव सिंह शेखावत के साथ मिलकर भारतीय जनता पार्टी यानी बी जे पी बनाई और पार्टी के पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए। अगले पाँच सालों तक अटल जी ही पार्टी के अध्यक्ष रहे। बी जे पी ने पहली बार अपनी सरकार को स्थापित किया। Atal Bihari Vajpayee भारत के तीन बार प्रधानमंत्री बने, सोलह मई से एक जून उन्नीस सौ छियानवे तक, फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे में और फिर उन्नीस मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे से बाईस मई दो हज़ार चार तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। इसी के साथ ही विदेश मंत्री के तौर पर संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देकर भारत को गौरवान्वित भी Atal Bihari Vajpayee जी ने किया। भारत के प्रधानमंत्री रहते हुए Atal Bihari Vajpayee जी द्वारा लिए गए कुछ अभूतपूर्व निर्णय और उनकी कुछ परियोजनाओं के बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के कार्यकाल में कारगिल युद्ध हुआ। इसके अलावा स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना, जिसमें भारत भर के चारों कोनों को सड़क मार्ग से जोड़ने के लिए स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना, यानी कि इंग्लिश में हम इसे गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट कहते हैं, इसकी शुरुआत की। इसके अलावा Atal Bihari Vajpayee जी की सरकार ने बारह और तेरह मई उन्नीस सौ अंठानवे को पोखरण में पांच भूमिगत परमाणु परीक्षण विस्फोट करके भारत को परमाणु शक्ति संपन्न देश घोषित किया। Atal Bihari Vajpayee जी ने कवि के रूप में बहुत सारी पुस्तकें एवं कविताओं का संकलन किया, जिसमें कैदी कविराय की कुंडलियाँ, संसद में तीन दशक, सेकुलरवाद, मेरी इक्यावन कविताएं आदि प्रमुख कविताएं एवं पुस्तकें रहीं। अटल जी को मिले हुए कुछ पुरस्कार एवं इनकी उपलब्धियों की बात करें तो उन्नीस सौ बानवे में पद्म विभूषण से इन्हें सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ चौरानवे में सर्वश्रेष्ठ सांसद पुरस्कार दिया गया। दो हज़ार पंद्रह में Friends of Bangladesh Liberation War और दो हज़ार पंद्रह में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने सत्ताईस मार्च दो हज़ार पंद्रह को पूर्व प्रधानमंत्री Atal Bihari Vajpayee को उनके घर जाकर भारत रत्न से सम्मानित किया। वाजपेयी भारत रत्न ग्रहण करने वाले देश के सातवें प्रधानमंत्री बने। ग्यारह जून दो हज़ार अठारह में किडनी में संक्रमण और कुछ अन्य स्वास्थ्य समस्याओं की वजह से Atal Bihari Vajpayee जी को एम्स में भर्ती कराया गया, जिसके बाद सोलह अगस्त दो हज़ार अठारह में अटल जी ने अपनी अंतिम सांस पाँच बज के पाँच मिनट पर ली। स्पष्टवादी एवं अपनी वाक्पटुता के कारण Atal Bihari Vajpayee जी को उनके विरोधी भी बड़े आदर और सम्मान की निगाह से देखते थे और पूरे विश्व भर में भारत का नाम फिर से गुंजायमान करने के लिए Atal Bihari Vajpayee जी सदा हमारे हृदय में अमर रहेंगे। इसी नोट के साथ इस वीडियो को हम विराम की ओर ले जाते हैं। I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।